ओम सूर्याय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। 25 जुलाई, बड़ा रविवार और श्रावण मास का पहला दिन। भगवान सूर्यदेव को अर्घ देते समय लोटे में कुछ चीजें आपको डाल लेनी है और साथ ही एक मंत्र का उच्चारण भी करना है। इससे भगवान सूर्यदेव प्रसन्न होकर के आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी करेंगे। तो विशेष ही शुभ योग है और श्रावण मास का पवित्र महीना भी शुरू हो रहा है। भगवान शिव प्रसन्न होकर के आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी करेंगे। तो सुबह के समय आपको सूर्यदेव को अर्घ देना है। सूर्यदेव को अर्घ देते समय आपको विशेष रूप से आराधना करनी है और भगवान शिव की आराधना भी करनी है। साथ ही आपको एक मंत्र का उच्चारण भी करना है। मंत्र मैंने लास्ट में स्क्रीन पर दिया हुआ है। इस मंत्र का उच्चारण करने से putraprapti के योग बन जाते हैं। सर्वप्रथम सुबह उठते ही भगवान गणेश जी को नमस्कार करें। उसके बाद में आप एक लोटा तैयार करें, उसमें गंगा जल, थोड़ा सा घी, दूध और थोड़ी सी केसर, लाल पुष्प, ये चीजें आपको लोटे में डालनी है। उसके बाद में आप भगवान सूर्यदेव की तरफ मुख करके खड़े हो जाएं और आप अपनी मनोकामना बोलें। उसके बाद में ओम सूर्याय नमः, ओम भास्कराय नमः, ओम आदित्याय नमः आदि मंत्रों का जाप करते हुए भगवान सूर्यदेव को अर्घ देना है। भगवान सूर्यदेव को अर्घ देते समय विशेष रूप से ध्यान रखना है कि जल सीधा जमीन पर नहीं गिरना चाहिए, किसी पात्र में ही गिरना चाहिए। उसके बाद में आप किसी भी पेड़ पर उस जल को, जल को दे सकते हैं। भगवान सूर्यदेव प्रसन्न होकर के आपके पुत्र की मनोकामना, धन की मनोकामना पूरी करेंगे। विशेष शुभ योग बना हुआ है। आपको इस दिन घर के अंदर स्वास्थ्य चिन्ह भी बनाना चाहिए। हल्दी और रोली मिक्स करके आपको घर के अंदर स्वास्थ्य चिन्ह भी बनाना चाहिए। स्वास्थ्य चिन्ह बनाने का विशेष महत्व है और सबसे ज्यादा महत्व यह है कि इस दिन श्रावण मास शुरू हो रहा है। श्रावण मास शुरू हो रहा है तो भगवान शिव की पूजा भी आप जरूर करें। तो इस प्रकार से आप भगवान सूर्यदेव की आराधना करें। मंत्र इस प्रकार से है: ओम भास्कराय पुत्रम देहि महातेज से धीमहि तन्न सूर्य प्रचोदयात्। इस मंत्र का आपको जाप करना है। विशेष ही प्रभावशाली और चमत्कारी मंत्र है। इस मंत्र के जाप करने से आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी। तो बड़ा रविवार, बड़ा दिन और श्रावण मास शुरू, भगवान शिव आपकी मनोकामना पूरी करेंगे। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ओम सूर्याय नमः।